हेलो फ्रेंड्स, मैं Satish Tiwary और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल /root। ठीक है, तो अभी सबसे पहले इस लैब में मैं कॉन्फ़िगर करने जा रहा हूँ Ubuntu 18.04। तो मैं वर्चुअल मशीन में Ubuntu 18 को इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो आप लोग देख लो एक बार कैसे इंस्टॉल करता हूँ मैं, ताकि इंस्टॉलेशन में कोई इशू ना हो। ठीक है, ये यहाँ पे 15 GB कर देते हैं, 19 GB कर देते हैं, कोई इशू नहीं। सेटिंग में चलते हैं हम, सिस्टम में जाकर फ्लॉपी को हटा देंगे, हार्ड डिस्क को फर्स्ट बूटेबल डिवाइस, इसमें कोई चेंज नहीं करने, एम्प्टी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग उबुंटू का ऑपरेटिंग सिस्टम है Ubuntu 18.04। ओके, नेटवर्क में जाकर हम यहाँ पे कर देंगे ब्रिज अडेप्टर और अपना लैन कार्ड आप चूज़ कर लेना यहाँ से। ओके, और स्टार्ट करते हैं इंस्टॉलेशन। व्यू में जाकर स्केल मोड कर देता हूँ मैं और इसको फुल स्क्रीन में, ताकि आप क्लियरली इसको देख सको क्या क्या स्टेप होते हैं। तो जो हम penetration testing के लिए लैब क्रिएट करेंगे उसमें उबुंटू का ज़रूरत है, उबुंटू का यूज है। उसमें हम apache, php, mysql, WordPress, phpmyadmin, ftp, ssh, nmap, बहुत सारे टूल्स कॉन्फ़िगर करेंगे और जिसको देखने के लिए आप और जिसको प्रैक्टिकल करने के लिए ये सर्वर चाहिए होगा जिस पे हम लोग अटैक करेंगे kali linux के थ्रू। ठीक है, तो इंस्टॉल उबुंटू पर सिलेक्ट करना आपको यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट कंटिन्यू कर देना है। ठीक है, नॉर्मल इंस्टॉलेशन, मिनिमल इंस्टॉलेशन पूछ रहा है, तो हम लोग नॉर्मल इंस्टॉलेशन करेंगे। Erase disk and install Ubuntu, ठीक है, ये पहला हो जा, ठीक है, ओके इंस्टॉल, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि वर्चुअल बॉक्स में सब हो रहा है। कंटिन्यू, ठीक है, टाइम जोन कोलकाता, ओके। अब ये अपना नाम, ठीक है, कंप्यूटर्स नेम कर सकते हैं, यूजर नेम हो गया, पासवर्ड भी वहीं चूज कर लेते हैं, लॉगिन ऑटोमेटिक कर देते हैं। थोड़ा सा समय लगेगा, ये लगभग ये हो चुका है। ग्राफिकल इन्वायरमेंट यानी एक GUI desktop environment तैयार कर रहा है उबुंटू के लिए, उसके लिए सारे पैकेज सिलेक्ट हो रहे हैं, वो इंस्टॉल हो रहे हैं इसके अंदर, जिसमें भी आपका स्लैक आ जाएगा, स्काइप हो गया, स्पॉटिफाई हो गया, OBS studio हो गया और अदर्स टूल्स हो गए, सोशल नेटवर्किंग टूल्स, कुछ गेम्स आ जाएंगे, कुछ ऑडियो वीडियो टूल्स आ जाएंगे, कुछ कम्युनिकेशन एंड न्यूज़ के टूल्स आ जाएंगे जैसे चैटिंग के, और ऑडियो वीडियो एडिटर आ जाएगा आपका, या वीडियो प्लेयर आ जाएगा, MP3 player आ जाएगा। ग्राफिक्स एंड फोटोग्राफी में आपके ग्राफिक्स से रिलेटेड टूल जैसे Photoshop like free open source tool जो कि ओपन सोर्स हो, वो सब आ जाएंगे इसमें। आप देख सकते हो ये सारे ऑप्शन हैं। ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा काम हो रहा है अभी, ठीक है। थोड़ा सा समय लगेगा depending on your system configuration.
मैं कुछ भी स्किप नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आप एक एक स्टेप देखते जाओ। लास्ट स्टेप चल रहा है, बिल्कुल ही लगभग ख़त्म होने वाला है। और जैसे ये कंफीग्रेशन ख़त्म, इंस्टॉलेशन कंप्लीट, और रिबूट करते हैं। रिस्टार्ट now पर क्लिक करते हैं। सिस्टम रिबूट मांगेगा एक बार, सिस्टम रिबूट करेगा। लॉगिन नेम तो मैंने ऑटो लॉगिन कर रखा है, ऑटोमेटिक ही लॉगिन हो जाएगा। इसके बाद एक प्रोसेस है जो करना आपको, इंपॉर्टेंट प्रोसेस, रूट लॉगिन कराना।
सिस्टम फर्स्ट टाइम रिबूट हो रहा है इंस्टॉलेशन के बाद, और रिबूट के बाद लॉगिन, लॉगिन के बाद आईपी एड्रेस चेक करेंगे, पैकेज इंस्टॉलेशन का सेटअप देखेंगे, पैकेज इंस्टॉल हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके। उसके बाद अदर्स लैब, सेकंड लैब में जाएंगे हम लोग। ठीक है, ये हो गया। आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके देख सकते हो। ठीक है, तो ये टूल्स आ गए हमारे। राइट क्लिक करके ओपन टर्मिनल कर सकते हो आप। और यहाँ पे मैं बाय डिफ़ॉल्ट सतीश से लॉगिन हूँ। मैं अगर रूट से लॉगिन होना चाहता हूँ तो रूट को डिसेबल करना, इनेबल करना पड़ेगा। उसके लिए कमांड ये है sudo passwd और रूट, और आस्किंग पासवर्ड फॉर सतीश, जो कि सतीश ही मैंने दिया था मेरे केस में। ठीक है, अब मैं रूट से लॉगिन हो सकता हूँ क्योंकि रूट का लॉगिन भी मैंने यूजर नेम सतीश रख दिया है। तो मैं किसी टर्मिनल पर चला जाता हूँ, तो अल्ट कंट्रोल F2 या F3 से आप जा सकते हो किसी टर्मिनल पे। ये update software issued Ubuntu was release, do you want to install it now, remind me later कर देते, इसको बाद में हम कर लेंगे। ठीक है, ओपन टर्मिनल कर दिया हम, su/root कर देते हैं। रूट का पासवर्ड भी सतीश कर दिया था मैंने। अब मैं रूट का पासवर्ड चेंज कर देता हूँ, रेड हैट कर देता हूँ सहूलियत के लिए। ठीक है, अच्छा, if config command काम नहीं कर रहा है, उसके लिए हमें apt install net tools ये पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा, तब जाकर ifconfig command काम करेगा। और apt install क्या होता है, जैसे रेड हैट सेंटोस में यम इंस्टॉल होता है, उस तरह से उबुंटू डेबियन में apt install होता है पैकेज इंस्टॉल करने के लिए। तो apt install और पैकेज का नाम, ठीक है, तो करते हैं। तो ये पैकेज इंस्टॉल हो चुका है हमारा।
पैकेज इंस्टॉल हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, अब चेक करते हैं if config से, तो हमारा IP address आ चुका 192.168.29.247 और हमारा पैकेज भी इंस्टॉल हो रहा है। एक बार गूगल से पिंग करके चेक कर लेते हैं नेट कनेक्टिविटी के बारे में। तो ये गूगल से पिंग कर रहा है, इसका मतलब नेट का भी कोई इशू नहीं है, इंटरनेट भी इसमें चल रहा है, तो हम और भी कोई काम कर सकते हैं। अब जो कि मैंने बताया था कि वेब सर्वर का सेटअप, यानी एक lab setup क्रिएट कर रहे हैं penetration testing के लिए, जिसमें हम वेब सर्वर यानी apache server, php, mysql, phpmyadmin, ftp, sh और nmap tool को कॉन्फ़िगर करेंगे। तो सबसे जो पहला काम करते हैं वो apache apt install apache 2 package install करेंगे, सबसे पहला काम। यस, तो सबसे पहला काम हमने apache का पैकेज इंस्टॉल कर दिया। ठीक है, apache हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट php। तो apt install php 7.2, ठीक है, जो लेटेस्ट वर्जन है मैंने उसको किया। तो अब ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो रहा है सब आपके इंटरनेट से। ठीक है, ये भी हमारा हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट php के बाद आता है mysql का नंबर। तो apt install mysql server, ठीक है, mysql server का पैकेज Y for install, तो mysql server का पैकेज भी इंस्टॉल हो जाएगा इसमें। चलिए क्लियर करते हैं। अब mysql में जब लॉगिन होते हैं तो लॉगिन होने के लिए mysql -u, u मतलब यूजर का नाम, रूट, यूजर का नाम है रूट, और -p देते हैं। पासवर्ड मांगेगा क्योंकि हमारे रूट का पासवर्ड था वो हमने दे दिया और लॉगिन हो गया डेटाबेस के अंदर। अब यहाँ से हम प्रिविलेज देंगे और एक यूजर क्रिएट करेंगे mysql के लिए, सतीश नाम का यूजर क्रिएट करेंगे जिसको पासवर्ड दे देंगे 12345। ठीक है, तो वो हम काम कैसे करेंगे, अब यहाँ पे कमांड चलेंगे ग्रांट ऑल स्टार डॉट स्टार, मतलब सभी के लिए, टू सतीश, यूजर का नाम हमारा सतीश है, ठीक है, @ percentile, ठीक है, ये ऑप्शन और आइडेंटिफाइड बाय पासवर्ड 12345, तो हमारा पासवर्ड रहेगा 12345। यहाँ पर सतीश यूजर नेम है, पासवर्ड 1235 है, विथ ग्रांट ऑप्शन, और ये क्लोज करते हैं, ठीक है। और ये हो चुका हमारा। अब जो पहले का होगा उसको क्या कर देंगे, फ्लश कर देंगे। ओके, तो हमारा कुछ स्पेलिंग मिस्टेक हुआ तो देखते हैं एक बार, फ्लश, ओके ठीक है, फ्लश प्रिविलेजेस, एफ कैपिटल नहीं होगा, एफ स्मॉल होगा, जो भी होगा सब स्मॉल होगा। अब हमारा mysql भी हो चुका है। अब हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं, एग्जिट से हम mysql से बाहर निकल गए, डेटाबेस भी हमारा कॉन्फ़िगर हो चुका है। अब बारी आती है phpmyadmin की, तो apt install phpmyadmin Y for yes, हाँ मुझे करना है कॉन्फ़िगर, तो भाई phpmyadmin को कॉन्फ़िगर कर दो। अब phpmyadmin किसके साथ करना है, apache के साथ करना है, तो हम apache को सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से और ओके कर देंगे, ठीक है। Configure database for mysql, yes, MySQL application password for phpMyAdmin, तो हम 12345, पासवर्ड 12345, ठीक है। जो हमें कॉन्फ़िगर करना था हमने सब कुछ कॉन्फ़िगर कर दिया। अब हम इसको क्लियर करते हैं, वापस चलते हैं apache के कॉन्फ़िगरेशन फाइल में, नया नए एडिटर के हेल्प से या विम एडिटर के हेल्प से भी जा सकते हो आप, किसी के थ्रू जा सकते हो। तो apache का कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्या है, apache2.conf, ये इसका कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। आपको क्या करना है, आपको इसके लास्ट लाइन में जाना है, एकदम बिल्कुल लास्ट में, ठीक है। अब लास्ट में जाकर देखो कुछ दिख रहा है आपको, phpMyAdmin configuration कहीं नहीं दिख रहा ना, चलो चलते हैं सबसे नीचे, ठीक है। और इसमें एक लाइन ऐड करते हैं हम, हैश include /etc phpmyadmin /apache.conf। ये लाइन आपको ऐड करना पड़ेगा इस लाइन के अंदर, ठीक है। कंट्रोल एक्स से सेव करेंगे, वाई से यस और इंटर मार देंगे, वो सेव होगी। अब apache की सर्विस रिस्टार्ट कर देंगे, तो सर्विस apache to start. अब हमारी apache की सर्विस स्टार्ट हो गई। इसको ज़रा चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए if config से क्या है हमारा 247 इसका IP address है। तो ज़रा विंडोज़ में जाकर चेक करते हैं, 192.168.29.247, ठीक है, 247 तो हमारा apache server खुल रहा है, ठीक है। अब इसके साथ हम क्या करेंगे, phpmyadmin ये करते हैं। तो ये देखिए यूजर नेम खुल रहा है हमारा, ठीक है। तो phpmyadmin Satish और पासवर्ड 12345, हम लॉगिन कर गए। हम डेटाबेस यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं आराम से। और ये डेटाबेस कहाँ क्रिएट होगा, लिनक्स के अंदर डेटाबेस क्रिएट होगा। जो भी हम डेटाबेस चाहे वो क्रिएट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो हमारा phpmyadmin खुल रहा है क्योंकि हमारा उसमें सब कुछ कॉन्फ़िगर हो गया। वेब सर्वर phpmyadmin भी कॉन्फ़िगर हो चुका है, ठीक है। जो नेक्स्ट होगा FTP server. तो FTP के लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं, सिंपल सा है, Apt install vsftpd, ठीक है। FTP का पैकेज है, उसको इंस्टॉल करना है। FTP server हो गया हमारे सिस्टम के अंदर। SSH के लिए आपको पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा, apt install open SSH server, ठीक है। ओपन SSH, sorry apt के जगह पे हमने कुछ स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया, APT, ठीक है।
तो हमारा SSH server भी हो गया। अब एक और टूल चाहिए हमें, nmap, जैसा कि मैंने बताया था। अब install nmap, yes, nmap network monitoring tool है जिसको हमें चाहिए होगा, ठीक है। ठीक है, तो आप देख सकते हो FTP, SSH, HTTP, mysql, ये सारे सर्विसेज हमारे सिस्टम पे चलने लगे। अब हमारे सिस्टम penetration testing lab के लिए तैयार है। एक lab setup हो गया। दूसरा जो lab setup का वीडियो होगा वो मैं अभी 2-3 दिन के अंदर वापस अपलोड करूँगा, ठीक है। सो वेब सर्वर हो गया, mysql हो गया, phpmyadmin हो गया, इसके ऊपर nmap हो गया, FTP हो गया और SSH हो गया, सब कुछ कॉन्फ़िगर्ड हो गए। आपको कोई इशू हो, आप डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ सकते हो। कोई भी वीडियो का पार्ट मिस मत करना, ठीक है। Thank you for watching.